हाय एवरीवन, तो आज यार हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं मशीन लर्निंग के टाइप्स के बारे में। तो जनरली चार टाइप्स के मशीन लर्निंग एल्गोरिथम्स होती हैं, बट हम जो पढ़ेंगे एक एक करके पढ़ेंगे चारों को। एंड आज इस वीडियो के अंदर हम जो स्टार्ट कर रहे हैं which is called supervised machine learning या supervised Learning इसको कहते हैं, ठीक है। Then आपके पास फर्दर तीन और बचेंगे, तो वो भी मैं आपको True Engineer की वीडियोस की हेल्प से वो सारी चीज़ें भी प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। So without any wasting of time सबसे पहले चलते हैं भाई supervised Learning क्या होता है उसको समझते हैं। तो supervised Learning का अगर आप लोग डायग्राम देखोगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ से समझ में आएंगी कि एक अपने पास होगा label data as a input, and उस लेबल डेटा से हम क्या प्रेडिक्ट करेंगे, मतलब मशीन प्रेडिक्ट करेगी एंड ट्रेनिंग लेगी, ठीक है, समझ रहे हो, ट्रेनिंग लेगी। एल्गोरिथम्स में इनपुट्स गिवन होंगे एज अ लेबल डेटा और ट्रेनिंग करी जाएगी, एंड ट्रेनिंग के बाद पूरा लॉजिक मिलेगा एज अ आउटपुट कि हाँ यार ये डेटा अपने पास हेक्सागॉन है, ये स्क्वायर्स हैं एंड ये ट्रायंगल्स हैं, ठीक है, इस टाइप का अपन लास्ट में निकाल लेंगे। Then फिर क्या होगा, उसके बाद जब भी उससे रिलेटेड कुछ न्यू डेटा आएगा तो उसका प्रेडिक्शन कैसे होगा, जस्ट लाइक अब स्क्वायर और ट्रायंगल आ गए, ठीक है, तो फिर उसका क्या प्रेडिक्शन होगा एंड उसका प्रेडिक्ट करने के बाद क्या आउटपुट होने वाला है वो ये बताएगा। इन शॉर्ट वे में यही सिनेरियो है supervised Learning का, अगर मैं आपको समझाऊं तो यही है, ठीक है। इसके बारे में अभी और डिटेलिंग में पढ़ेंगे, जस्ट इतना ही नहीं है, ये तो मैंने जस्ट एक ओवरव्यू दे दिया हल्का सा। अब एक बार डेफिनेशन वाइज और कवर करते हैं और फिर आपको एक और डायग्राम से मैं आपको आ, इसमें और भी ज़्यादा इंटरेस्ट क्रिएट करूँगा, ठीक है, जिससे कि आपको hundred and one percent supervised learning समझ में जाएगी। अब supervised learning is in supervised learning the algorithm is trained on a label data set. तो यहाँ पे पहले ट्रेनिंग दी जाएगी, ठीक है। लेबल डेटा सेट है अपने पास, ठीक है भाई, लेबल डेटा सेट मतलब हमें पता है कि यार ये जो डेटा है वो हेक्सागॉन है, ये भी हेक्सागॉन है, ये स्क्वायर है, है ना, ये ट्राइंगल्स हैं, तो ये डेटा लेबल्ड हो चुका है, ठीक है। और ट्रेनिंग दी जाएगी, जैसे ट्रेनिंग इन द सेंस यार हर स्टूडेंट्स को पहले मान लो एक सवाल सॉल्व करने को दिया जाता है, क्वेश्चन सॉल्व करने को दिया जाता है, तो डायरेक्ट उसको क्वेश्चन सॉल्व करने नहीं दिया जाएगा। पहले क्या उसको उस टाइप का क्वेश्चन का उसका जो भी टीचर है वो सॉल्यूशन बताएगा, ठीक है, उसको ट्रेनिंग देगा। तो सॉल्यूशन मिल रहा है मतलब उसको ट्रेनिंग मिल रही है, ठीक है। तो आप सॉल्यूशन को एज अ ट्रेनिंग वाला पार्ट कवर करें, ठीक है, क्लियर हो गई बात। ट्रेनिंग की स्पेलिंग तो सही लिख दो, सॉल्यूशन तो ठीक है, चलो सॉल्यूशन शॉर्ट में लिख दिया। तो ट्रेनिंग मिली उसको। अब उससे रिलेटेड उसने दोबारा से वही टाइप का क्वेश्चन देखा या थोड़ा सा डेटा में वेरिएशन देखा, वो क्या करेगा, उसका आंसर या सॉल्यूशन प्रेडिक्ट करने का ट्राई करेगा स्टूडेंट। तो यही तो है भाई, यही है supervised Learning, ठीक है, समझ गया? हाँ भैया समझ गया। तो इसके अंदर क्या होगा कि ट्रेनिंग मिली जाएगी पहले, ठीक है, और जो डेटा सेट्स होंगे वो लेबल डेटा सेट्स होंगे, ठीक है, ट्रेनिंग मिली जाएगी, ठीक है। Meaning the input data is paired with the correct output, okay. The goal is to learn a mapping function from input to output so that it can make prediction on unseen data. So हम क्या करेंगे फिर, ट्रेनिंग एक बार हमने दे दी, नेक्स्ट टाइम पे जो डेटाज होंगे वो न्यू डेटा होंगे और अनसीन डेटा होंगे, तो उसका क्या आउटपुट होना चाहिए वो प्रेडिक्ट करके लाएगा। ये क्या लाएगा, supervised Learning. ठीक है, क्लियर है बात। तो ये है common supervised learning algorithms include linear regression, logistic regression, decision tree, support vector machine and neural networks. तो ये सब अपनी supervised Learning की एल्गोरिथम्स हैं। ठीक है, इन सब के बारे में डिटेलिंग में अपन आगे पढ़ेंगे, यही पढ़ना है अपने को पूरा सब्जेक्ट के अंदर, तो सब चीज़ कवर करवाएंगे। ठीक है, क्लियर है बात, डायग्राम समझ में आ गया। एंड आप एक और एग्जांपल यहाँ पे ले सकते हो, जैसे मान लो मेरे को मतलब एक एल्गोरिथम डिज़ाइन करनी है एंड मुझे इनपुट में मैं उसको डेटा प्रोवाइड करवा रहा हूँ। फॉर एग्जांपल मैंने इनपुट में मैंने उसको डेटा प्रोवाइड करवा दिया, जैसे मेरे को दो नंबर तीन नंबर को ऐड करना है, वन हो गया, थ्री हो गया एंड फाइव हो गया, तीनों ऑड नंबर है। ठीक है, मैंने उसको क्या दे दिया, इनपुट में डेटा दे दिया। अब ये क्या करेगा एल्गोरिथम, हम ऐसे डिज़ाइन करेंगे जिसमें ये जो तीनों डेटाज हैं वो क्या होंगे, ऐड हो जाएंगे और फाइन फाइनली क्या होगा, मेरे को एक लॉजिक मिलेगा। बट एक इंपॉर्टेंट बात है, मैं यहाँ पे क्या प्रोवाइड करवाऊंगा, उसको आउटपुट भी प्रोवाइड करवाऊंगा। One plus three is four and four plus five is nine, तो आउटपुट भी मैं उसको यहीं पे दे रहा हूँ। इससे वो क्या कर रहा है, एक मेरे को लॉजिक दे दे रहा है कि हाँ भाई ये लॉजिक है and this is your training part. ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये कंप्लीट को क्या कहेंगे, ट्रेनिंग हो रही है। ठीक है, यहाँ पे क्या हो रही है, ट्रेनिंग दी जा रही है। क्लियर है बात। तो ये ट्रेनिंग है, हमने इनपुट दिया, हमने आउटपुट दिया, फिर हम क्या बोल रहे हैं, भाई तू ऐसी एल्गोरिथम, तुम यहाँ पे एल्गो लिखो एंड वहाँ पे फाइनली हमें लॉजिक प्रोवाइड करवाओ। अब क्या होगा, जब हम इसी टाइप की नई प्रॉब्लम देंगे, जैसे अब मैंने एक और मतलब न्यू डेटा दिया, ये डेटा तो चलो ठीक है उसने सीख लिया। अब इस बार हमने मशीन में दिया कि यार तू तीन नंबर का नहीं, तू दो नंबर का ऐड कर। ठीक है, हमने मशीन को दिया डेटा, तो तीन नंबर को ऐड मत कर, तू दो नंबर को ऐड कर एंड नंबर है टेन और ट्वेंटी, दो नंबर्स को ऐड कर। तो अब वो मशीन आउटपुट प्रेडिक्ट करके देगी तुम्हें और टेन प्लस ट्वेंटी करके देगी विच इज़ कॉल्ड थर्टी। तो अब ये जो हुआ है ये अनसीन डेटा में हुआ है और ये क्या हुआ है, प्रिडिक्शन हुआ है। तो ये सीखा है उसने, ठीक है, अनसीन डेटा में उसने क्या कर दिया, आउटपुट प्रेडिक्ट करके दे दिया। तो ये सिनेरियो है भैया supervised Learning का। तो I think ये बात समझ में आ रही है, अब हंड्रेड एंड वन परसेंट क्लियर है। पहली स्टेप क्या हुई, पहली स्टेप भाई ये पूरी चीज़ हुई, कौन सी वाली, कलर चेंज करते हैं, ग्रीन लेते हैं इसको। पहली स्टेप ये हुई, स्टेप नंबर वन कि भाई यहाँ पे इनपुट डेटा साइट्स दिए गए आप कह सकते हो या फीड किए गए, एंड साथ में उसका आउटपुट भी दिया गया या फीड किया गया, ठीक है। उसको दी गई ट्रेनिंग एंड उसने क्या किया भाई, लॉजिक बिल्ड किया, हाँ यार तीन नंबर को ऐड करेंगे तो कुछ इस प्रकार सीन होगा एंड नंबर्स के ऊपर डिपेंडेंसी है टोटल, ठीक है, क्योंकि इन्हीं को ऐड कर रहे हैं और आउटपुट भी इन्हीं से जनरेट हो रहा है। तो उसने सारी एल्गोरिथम, सारी कैलकुलस वाला पार्ट खुद से डिज़ाइन किया एंड फाइनली उसने लॉजिक बिल्ड कर लिया, ठीक है। ये पार्ट हो गया ट्रेनिंग का, ये हो गई पहली स्टेप। तो यहाँ पे लिख देते हैं स्टेप वन वन है, ठीक है, स्टेप वन, क्लियर है बात। अब उसने ट्रेनिंग कंप्लीट कर ली। ऐसे सिर्फ एक डेटा से ट्रेनिंग नहीं लेगा वो, मल्टीपल, मान लो उसने पंद्रह बीस और डेटा इनपुट्स के साथ ट्रेनिंग ली एंड लॉजिक बिल्ड किया। फिर उसने पूरी मैपिंग करी कि हाँ यार इससे ये हो रहा है, उससे ये हो रहा है, प्लस वाला ऑपरेटर कुछ इस प्रकार काम कर रहा है, बाकी ऑपरेटर्स कुछ डिफरेंट टाइप के वर्क कर रहे हैं। तो समझ गया, सिर्फ यही एक वन थ्री फाइव से उसने लॉजिक नहीं जनरेट किया, ऐसे उसने different different multiple data input में लिए एंड उसका आउटपुट से उसने लॉजिक प्रेडिक्ट किया, ठीक है, समझ रहे हो। तो इस तरीके से उसने काम किया, ये ट्रेनिंग ली, ठीक है। और ट्रेनिंग में वो सिर्फ एक सेट्स ऑफ डेटा नहीं लेगा, मल्टीपल सेट्स ऑफ डेटा ले लेके ट्रेन करेगा। नेक्स्ट जो स्टेप होगी फिर वो क्या करेगा, जब न्यू या अनसीन डेटा आएंगे, जब न्यू या अनसीन डेटा आएंगे तो उसका आउटपुट प्रेडिक्ट करके हमें दे देगा। तो ये जो स्टेप है ये स्टेप नंबर टू कहलाएगी, ठीक है, समझ गया। सबसे पहले ट्रेनिंग मिली, फिर उसने अनसीन डेटा या न्यू डेटा के टाइम पे हमें आउटपुट जनरेट करके दे दिया। So this is your supervised learning, clear हो गई बात। एंड यहीं पे ये डायग्राम भी वही रिप्रेजेंट कर रहा है। तो पहले डेटा लेबल्ड होगा, ठीक है। लेबल्स मतलब हमें पता है कि ये डेटा सिर्फ तीन टाइप का ही होगा, या तो हेक्सागोन होना चाहिए, या तो ट्रायंगल होना चाहिए, या तो स्क्वायर होना चाहिए। ये हमें लेबल्ड मिल चुका है डेटा। अब मॉडल्स क्या करेंगे, ट्रेन मतलब ट्रेनिंग यहाँ पे मिली जाएगी, ठीक है, ट्रेनिंग मिली, ओके। अब फिर क्या हुआ, नया डेटा आया, डेटा मान लो टेस्ट डेटा तो चलो यही था ट्रायंगल और स्क्वायर, तो उसने भाई सिंपल प्रेडिक्ट कर दिया कि भाई ये सारे सेट्स ऑफ, अगर इस टाइप का डायग्राम दिखेगा तो सब क्या है स्क्वायर्स के सेट्स हैं, एंड इस इस तरीके का डायग्राम दिखेगा तो ट्रायंगल के सेट्स है। तो हमें क्या दे दिया उसने, आउटपुट जनरेट करके दे दिया। क्लियर है बात। तो ये डायग्राम यही चीज़ शो कर रहा है। तो मेरे ख्याल से supervised Learning अब हर एक बंदे को समझ में आ गया, पहला स्टेप क्या है, दूसरा स्टेप क्या है, क्लियर है। इतनी ही डिटेलिंग में एग्जाम के अंदर लिखोगे तो कोई मार्क्स डिडक्ट नहीं करेगा। नेक्स्ट जो चीज़ है, हमने यहाँ पे इसको ब्रेक डाउन कर दिया दो इंपॉर्टेंट पार्ट्स में। पहला वन है भाई डेटा एंड दूसरा वन है ट्रेनिंग प्रोसेस, ठीक है, क्लियर है। डेटा क्या है, लेबल डेटा है। यहाँ पे जो डेटा है उसकी लेबलिंग की गई है, या तो डेटा हेक्सागोन होगा, या तो स्क्वायर होगा, या ट्रायंगल होगा, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे लेबल डेटा बताओगे, this is the key element in supervised learning. Each data point consist of an input which is called features and corresponding label.
तो यहाँ पे इनपुट्स और उसकी लेबलिंग की जाएगी to produce desired output. For example instance for instance if you are training a model to classify email, very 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 important line यहाँ पे लिखी गई है। हम क्या कर रहे हैं, ट्रेनिंग दे रहे हैं एक मॉडल को और चेक करवा रहे हैं कि वो ईमेल स्पैम है कि नहीं, ठीक है। वेरी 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 इंपॉर्टेंट चीज़ ये है। उसको इनपुट में क्या दिया जा रहा है, ईमेल का कंटेंट दिया जा रहा है, एंड वो क्या प्रोड्यूस कर रहा है, है ना, वो क्या लेबलिंग करवा रहा है, वो लेबलिंग कर रहा है क्या ईमेल स्पैम है या नहीं है, वो लेबलिंग क्या कर रहा है, स्पैम है कि नहीं, ठीक है। Very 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 practical application यही हो गया, ठीक है भाई, समझ गया कि लेबलिंग डेटा का क्या काम है। ओके, मेरे ख्याल से बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट जो चीज़ है which is called training process. अब ट्रेनिंग प्रोसेस जब हम दे रहे हैं तो उसके अंदर हम उसको डेटा फीड करके दे रहे हैं, ठीक है भाई, और फिर वो वहाँ से लर्न कर रहा है एंड मैप कर रहा है। मैप मतलब आइडेंटिफाई कर रहा है कि इस वाले ऑपरेटर से ये काम हो रहा है, मैपिंग क्रिएट कर रहा है ना, समझ रहे हो। देन उसके बाद मॉडल बिल्ड कर रहा है, ख़त्म। अब इसके बारे में देख लो, फीडिंग द डेटा मतलब डेटा को फीड कर रहे हैं मशीन के अंदर। The label data is feed, यहाँ पे फीड की spelling, into the machine learning algorithm. तो मशीन लर्निंग एल्गोरिथम में हम डेटा क्या कर रहे हैं, फीड कर रहे हैं, फिर वो डेटा से सीखता चले जाएगा, ठीक है। देन नेक्स्ट चीज़ वही है learning the mapping. The algorithm analyse the data, वो डेटा को एनालाइज करेगा, सारे पैटर्न्स को आइडेंटिफाई करेगा एंड उनके बीच में रिलेशनशिप प्रोड्यूस करेगा, और वहीं से तुम्हें इनपुट एंड आउटपुट्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो मैपिंग यही काम करेगी। देन मॉडल बिल्डिंग करेगा। Based on this patterns the algorithm builds a model that can map new inputs to desire outputs. तो जब अनसीन डेटा की बात होगी तो उसका क्या आउटपुट होगा वो प्रेडिक्ट करके हमें दे देगा। तो बात समझ में आ रही है क्या सीन में यहाँ पे बैठ रहा है। तो आई थिंक ये बहुत ही डिटेल में हमने एक एक चीज़ यहाँ पे डिस्कस कर ली है। अब ये जनरली दो तरीके की होती है supervised Learning, है ना। supervised Learning के टाइप्स की बात करी जाए तो टू कैटेगरीज में ये डिवाइडेड है। First one is your classification and the second one is your regression, ठीक है। अब जो ऊपर हमने ये सारी एग्जाम्पल्स देखे थे, linear regressions, logistic regression, decision tree, support vector machines, neural networks, तो ये सब क्या है भैया, टाइप्स के भी पार्ट्स आप कह सकते हो, ठीक है। अब क्लासिफिकेशन के अंदर क्या होगा कि हम यहाँ पे क्लासेस के बिहाफ में डिवाइड कर देंगे, ठीक है, क्लियर बात। तो उसको आराम से समझेंगे कि किस तरीके से क्लास में डिवाइड हो रहा है। और रिग्रेशन के अंदर क्या चीज़ होगी कि जो रियल टाइम में या रियल नंबर्स होंगे उसके हिसाब से ब्रेक डाउन किया जाएगा कि स्टॉक का प्राइस कैसा है, उसको प्रेडिक्ट कर रहे हैं, ठीक है, बाकी और भी ज़्यादा चीज़ें हैं, तो वो रिग्रेशन का पार्ट हो जाएगा। ये शॉर्ट वे में मैंने दो चीज़ें आपको बता दी। क्लासिफिकेशन की डेफिनेशन समझते हैं एंड देन डायग्राम से इसको हंड्रेड एंड वन परसेंट और क्लियर करते हैं। Here the model learns to categorize data points into predefined classes. तो हम वही कहना है, इसको डिवाइड कर देंगे किसमें, ब्रेक डाउन कर देंगे क्लासेस के अंदर। जैसे स्पैम फिल्टरिंग, ठीक है, तो ये स्पैम समझ रहे हो ना किस तरीके से फिल्टरिंग की होती है, है कि नहीं, करेक्ट है कि नहीं, स्पैम है कि ईमेल स्पैम है कि नहीं है, तो वो ईमेल स्पैमिंग या फिल्टरिंग इस तरीके से होगी। इमेज रिकॉग्नाइजेशन मतलब फॉर एग्जांपल कैट की इमेज है या नहीं, मैं उसको मशीन को बहुत सारी इमेज दे दूंगा, तो मैं उसको बोलूँगा कि भाई जितने भी कैट्स की इमेज है उसको क्लासीफाई कर दो, दो सारी कैट्स की इमेज को क्या कर देगा, एक जगह पे रख देगा और बाकी रिमेनिंग इमेजेस को नहीं, मतलब दूसरी जगह रख देगा। तो यहाँ पे क्लासेस में डिवाइड कर दिया गया, ठीक है। एंड फ्रॉड डिटेक्शन, ये सब आप क्लासिफिकेशन के अंदर बता सकते हो। The next चीज़ है विच इज कॉल्ड रिग्रेशन। ये प्रेडिक्ट करेगा रियल नंबर्स पे। This involve predicting a continuous output value based on the input data. Example include weather forecasting. तो ये क्या कर रहा है, टेम्परेचर को यहाँ पे प्रेडिक्ट करता है, ठीक है। स्टॉक प्राइस प्रेडिक्शन सभी को पता है भैया, रियल, रियल डेटा पे ही प्रेडिक्शन होगा। अब रियल डेटा मतलब कैसा, देखो यार ऐसा सीन यहाँ पे बैठेगा रिग्रेशन के अंदर कि ये पुरानी हर एक कंपनी, जैसे स्टॉक प्राइस में क्या होता है, पुरानी मतलब कुछ भी ले लो आप, लैंड्स वगैरह की भी इंफॉर्मेशन एरिया वाइज, तो इसमें क्या होगा, पुराना स्टार्टिंग का जितना भी डेटा होगा वो मशीन के अंदर फीड कर दिया जाएगा, ठीक है। फिर मशीन वहाँ से एक प्रॉपर आउटपुट जनरेट करके देगी यार कि फ्यूचर में या प्रेजेंट में अभी क्या सिनेरियो बैठ रहा है और फ्यूचर में क्या बैठेगा, ठीक है। तो वो रिजल्ट प्रिडिक्ट करके देगी। सो जो रियल टाइम पे कर रही है वो या क्या रिग्रेशन ही है, ठीक है, समझ रहे हो। तो ये आप बता सकते हो। Then थोड़ा सा और डिटेलिंग में चलते हैं। क्लासिफिकेशन में हम क्या करेंगे, मान लो हमारे पास डेटा है, फॉर एग्जांपल ये सारे डेटाज हैं, सर्कल है एंड क्रॉस है, तो यहाँ मिक्स्ड ऑफ डेटाज है, सर्कल क्रॉस सर्कल क्रॉस का बहुत ज़्यादा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक मैं बना लेता हूँ डेटा सेट एंड इसी के अंदर मेरे पास मिक्स्ड करके दिया गया क्रॉस और सर्कल। फिर क्लासिफिकेशन में क्या होगा, सारे क्रॉस एक तरफ हो जाएंगे, सारे क्रॉस एक साइड हो जाएंगे एंड सारे सर्कल्स एक तरफ हो जाएंगे। तो इनको हमने डिफरेंट नंबर ऑफ क्लासेस में ब्रेक डाउन कर लिया। यहाँ पे मान लो डेटा सेट्स में क्रॉस और सर्कल मिक्स्ड होके बैठे हैं, एकदम खिचड़ी बन के बैठी है, ठीक है। क्लासिफिकेशन क्या कर देगा, सभी को एक क्लास में डिवाइड कर देगा एंड सर्कल्स को दूसरी क्लास में डिवाइड कर देगा, ठीक है। तो ये क्लासिफिकेशन का सिंपल डायग्राम है। Then regression क्या करेगा कि प्रेजेंट में क्या वैल्यू जा रही है, फ्यूचर में क्या वैल्यू होने वाली है, तो प्रेडिक्ट करके देगा तुम्हें आउटपुट, ठीक है। तो रियल टाइम वैल्यूज़ या रियल नंबर्स में प्रेडिक्शन करके देगा। क्लियर है बात? तो ये रिग्रेशन है, समझ गए। अब थोड़ा सा इसका जूम करते हैं एंड थोड़ा सा डिफरेंस यहाँ पे समझते हैं कि क्लासिफिकेशन में और रिग्रेशन में क्या अंतर है। तो रिग्रेशन लिखा है एंड दूसरी जगह पे क्लासिफिकेशन लिखा है। तो predict continuous value, very important चीज़। और यहाँ पे लिखा है predict classifies the discrete value, important line समझ गए हो, ये कंटिन्यूस वैल्यू है डिस्क्रीट वैल्यू, बिल्कुल।
रिग्रेशन लीनियर और नॉन लीनियर दोनों होता है, linear regression non linear regression अपन आगे पढ़ेंगे। एंड ये होती है भैया बाइनरी और मल्टी क्लासेस क्लासीफायर्स, ठीक है। Then maps inputs to continuous output variables, तो इनपुट से हम कॉन्टीन्यूस आउटपुट वेरिएबल में मैपिंग क्रिएट करते हैं। यहाँ पे देखा जाए map input to discrete output variable, तो वहाँ पे कॉन्टीन्यूस है और यहाँ पे क्या है डिस्क्रीट है। क्लियर है बात। यहाँ पे एल्गोरिथम लीनियर रिग्रेशन वगैरह यूज़ की जाती है, लॉजिस्टिक वगैरह भी की जाती है, है ना। यहाँ पे ये समझ में आ गया, क्लियर है, समझ रहे हो। तो ये आप लोग एग्जाम्पल दे सकते हो। Then next चीज़ है यहाँ पे हम क्या फाइंड करेंगे, best fit line. Best fit line क्या होती है, आराम से समझेंगे भाई, रिग्रेशन का डायग्राम सब समझेंगे तो वहाँ पे समझ में आ जाएगा कि बेस्ट फिट लाइन क्या है। यहाँ पे हम जो फाइंड करेंगे वो करेंगे डिसीजन बाउंड्री। तो बस इतना अभी समझो, आगे चल के इसके बारे में डिटेलिंग में समझेंगे, पूरा पढ़ना है, अच्छी तरीके से कवर करना है, तो वो मैं करवा दूंगा। तो मैं होप करूँ कि आप लोगों को ये जो है supervised Learning वो हंड्रेड एंड वन परसेंट समझ में आ गया, डायग्राम हमने समझ लिया एंड then regression classification दोनों चीज़ें भी कवर कर ली है। सो यार आज के लिए इतने रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, बाय।